नमस्कार बच्चों, मैं जितेंद्र कुमार शर्मा और मेरे साथ आप पढ़ रहे हैं कक्षा दस के लिए हमारी पाठ्य पुस्तक आर्थिक विकास की समझ। बच्चों, हमने अध्याय संख्या पाँच शुरू कर लिया था जिसका कि नाम है उपभोक्ता अधिकार। पाठ संख्या एक यानी भाग संख्या एक में हमने ये देखा था कि बाजार में उपभोक्ता की स्थिति क्या है, उसे कैसे परेशान किया जाता है, उसको जो अधिकार कायदे कानून नियम बनाए गए हैं उनके संरक्षण के लिए उनका पालन विक्रेता द्वारा किया ही नहीं जाता। ये सब चीज़ों को डिस्कस हमने हमारे पाठ संख्या एक में कर ली थी। तो जब इतना कुछ उसके साथ हो रहा है, उसे इतनी तरीके से परेशान किया जा रहा है एक बेचारे उपभोक्ता को, तो वो बाजार में खुद को अकेला महसूस करता है और जो क्रय शक्ति है उसकी वो भी प्रभावित होती है। और जो लालची या हम कहें जो विक्रेता हैं, जो पर इस टाइप के विक्रेता हैं जो उपभोक्ता पर हावी होते हैं, वो दिन दिन हावी होते जा रहे हैं और उपभोक्ता का शोषण किया जा रहा है। तो इन सब के लिए बनाया गया है उपभोक्ता कानून उन्नीस सौ छियासी, जिसकी चर्चा आज के भाग में हम करने वाले हैं। उपभोक्ता कानून को बनाने के लिए जो आंदोलन किया गया था उसकी चर्चा हम करने वाले हैं। उपभोक्ताओं का शोषण किस प्रकार से किया जाता है उसकी चर्चा भी हम करेंगे। साथ ही साथ हम ये देखेंगे कि जो उपभोक्ता इंटरनेशनल है यानी कि जो अंतर्राष्ट्रीय उपभोक्ता की बात हम करने वाले हैं, वहां पर हमें क्या क्या नियम कायदे कानून देखने को मिलते हैं, कौन कौन सी संस्थाओं का हम अध्ययन करने वाले हैं, इन सब की चर्चा आज की कक्षा में हम करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी कक्षा, जिसमें सबसे पहले हम ये देखेंगे कि उपभोक्ता का जो शोषण है वो कैसे किया जाता है। तो देखो बच्चों, अगर हम शोषण की बात करते हैं तो ये शब्द हमारे लिए नया नहीं है, बिल्कुल नया नहीं है। शोषण क्या है? किसी के अधिकारों का या बनाए गए संरक्षण के नियमों का पालन ना करके उस व्यक्ति को हानि पहुंचाना। अब हानि कई तरीके की हो सकती है। देखो, आर्थिक रूप से हानि पहुंचाना, मानसिक रूप से हानि पहुंचाना या फिर शारीरिक रूप से हानि पहुंचाना, ये सब कैटेगरीज कहलाती हैं क्या कि हम उसका क्या कर रहे हैं भाई, शोषण कर रहे हैं। अब आर्थिक रूप से कैसे, देखो एक छोटा सा एग्जाम्पल देखते हैं। देखो, जैसे अगर हम बात करें एक श्रमिक की, यहाँ हमने एक श्रमिक को लिया है, हमारी इकोनॉमी इसी पर निर्भर करती है, एक श्रमिक पे, श्रम पे ही है ना। तो श्रमिक की हम बात करते हैं तो देखिए उसे आर्थिक रूप से कैसे परेशान किया जाता है। पहली बात है बेगार के द्वारा। बेगार आपने अपने इतिहास की पुस्तक में जरूर पढ़ा होगा, जब बिना दाम के यानी कहते हैं काम करा लिया गया और उसे भुगतान नहीं दिया गया। अब ये भुगतान क्यों नहीं दिया गया? कह दिया जाता है भाई आपके पिताजी ने इतना कर्जा लिया था, उसका ब्याज है, उसी में आपको कार्य करना है, और इसके रिगार्डिंग हमने एग्जाम्पल्स भी देखे थे, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे जैसे बेगार यानी उसे काम तो करवा लिया, पैसा नहीं दिया, हो गया शोषण आर्थिक, ठीक है। भुगतान का कुप्रबंध, दो महीने काम करवा लिया, एक महीने का पेमेंट कर दिया, एक महीने का दिया ही नहीं, या उसमें से कुछ बकाया निकाल करके बे बेमतलब का उसके कटौतियाँ कर ली गई, ये सब क्या हो गया, भुगतान का कुप्रबंध है। और इसके द्वारा भी क्या किया गया है, आर्थिक शोषण हो रहा है श्रमिक का। आगे की हम बात करते हैं अनियमित काम के घंटे, यानी उसका अधिकार है कि भाई आठ से दस घंटे ही वो वर्क कर सकता है, परंतु हमने उससे सोलह घंटे तक वर्क करवा लिया, तो ये इस श्रमिक का कैसा हो गया भाई, आर्थिक आधार पे शोषण हो गया।
अनियमित काम के घंटों में हम ये भी समझ सकते हैं उससे एडिशनल वर्क किया गया, करवा लिया गया है, पर उसे कुछ एडिशनल पे नहीं किया गया है, अतिरिक्त भुगतान नहीं दिया गया है, तो ये उसका आर्थिक शोषण कहलाता है। इसी प्रकार मानसिक की बात करें, भाई हमने मानसिक रूप से किसी को प्रताड़ित किया है तो ये उसका शोषण की कैटेगरीज में आएगा, शारीरिक रूप से प्रताड़ित किया है तो ये उसके शोषण की कैटेगरीज में आता है। अब उपभोक्ता की हम बात करें बच्चों, तो देखो उपभोक्ता का बाजार में इन तीनों प्रकारों से, यानी कि हम कहें आर्थिक, मानसिक और शारीरिक रूप से शोषण किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है? देखो, जब एम आर पी से अधिक रेट पे वस्तु सेल कर दी है भाई, ठीक है, और एम आर पी क्या होती है हमने लास्ट पार्ट में डिस्कस कर लिया था, ठीक। एम आर पी से अधिक में वस्तु बेच दी गई, ज़्यादा लागत पर कम गुणवत्ता वाली वस्तु बेच दी गई, उचित मूल्य लेकर के डुप्लीकेट सामान दे दिया गया, तो ये सारा किस कैटेगरीज में आएगा? ये आएगा हमारे आर्थिक शोषण वाली कैटेगरीज में, ठीक है। मानसिक की बात हम कर लेते हैं। जैसे याद कर लो प्रेशर कुकर का एग्जाम्पल हमने लिया था, वो फट गया, खराब हो गया, वर्क नहीं कर रहा, चेंज कराने गए, गारंटी पीरियड्स में है, फिर भी नहीं चेंज किया गया, तो हमने उसको मानसिक रूप से प्रताड़ित कर दिया, उसका मानसिक रूप से शोषण कर लिया है। क्लियर हुआ? चलो लास्ट कैटेगरीज देखते हैं। शारीरिक रूप से भाई कुछ ऐसे खान पीन की वस्तुएं हैं जो एक्सपायरी हो चुकी हैं, जिनकी डेट्स निकल चुकी है, हमने उसको दे दी है उपभोक्ता को, उसने ग्रहण कर लिया और वो कई सारी बीमारियों से पीड़ित हो गया, उसको शारीरिक रूप से नुकसान हो रहा है, तो ये उसके शारीरिक शोषण की कैटेगरीज में आता है। और आपने क्या सोचा कि इसके साथ मारपीट वगैरह कर ली? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं। तो यहाँ पे हमने देखा कि कैसे जो अलग अलग तरीके हैं उनसे शोषण किया जाता है, ठीक है। तो ये थी शोषण की बात। बच्चों जब शोषण होता है तो उसको रोकने के लिए कभी ना कभी, कहते हैं ना, किसी भी व्यक्ति की सहनशीलता होती है, उसको ज़्यादा परेशान करोगे तो फिर वो सहनशीलता खत्म हो जाती है और वो विद्रोह पर उतर आता है। चाहे वो हमारा अठारह सौ सत्तावन का संग्राम हो, चाहे हमारे आंदोलन हो, ये सब क्यों हुए थे? हमारी एक सहन शक्ति की लिमिट थी, जब उससे ऊपर हम पे अत्याचार होने लगे तो हमने कर दिए थे आंदोलन। तो इसी प्रकार होता है उपभोक्ता आंदोलन। तो ये उपभोक्ता आंदोलन है क्या, इसके रिजल्ट्स क्या निकले, इन सब पर अब हम चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए, उपभोक्ता आंदोलन का प्रारंभ उपभोक्ताओं के असंतोष के कारण हुआ। जहां भी ये शब्द आ गया ना असंतोष, वो किसी ना किसी आंदोलन को जन्म देता है। साइमन गो बैक, ये वाला याद कर लो, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति याद कर लो। जब जनता में, प्रजा में असंतोष आता है तो कहीं ना कहीं आंदोलन जन्म लेते हैं। किसानों में असंतोष हुआ, किसान आंदोलन हो गए। तो ये सब चीजें हम देखते हैं कि जब उपभोक्ताओं में असंतोष हुआ तो उपभोक्ता आंदोलन का प्रारंभ हुआ। क्यों हुआ? क्योंकि विक्रेता कई अनुचित व्यावसायिक व्यवहारों में शामिल होते थे। वस्तु कम देना, पूरा पेमेंट लेकर के गुणवत्ता की वस्तु नहीं देना, खराब माल दे देना, कम तोलना, ये सब जो कारण थे, अनुचित व्यवहारिक व्यवसाय थे, उनमें ज़्यादा से ज़्यादा विक्रेता लिप्त होते गए और जो उपभोक्ता था उसमें असंतोष आया और रिजल्ट निकल करके आया, वो था हमारा उपभोक्ता आंदोलन।
बाजार में उपभोक्ता को शोषण से बचाने के लिए कोई कानूनी व्यवस्था उपलब्ध नहीं थी। जब ये चीज़ नहीं थी तो इसकी तो ज़रूरत थी ना भाई, ऐसी व्यवस्था तो होनी ही चाहिए कि जिससे जो उपभोक्ता है उसे शोषण से बचाया जा सके। तो इन सब के कारण असंतोष पैदा हो गया और असंतोष पैदा हो गया तो डिमांड हुई कि भाई अब ऐसा कानून बनाया जाना चाहिए जिसके द्वारा उपभोक्ता का शोषण रोका जा सके। तो देखिए बच्चों, इन सभी प्रयासों के परिणाम स्वरूप यह आंदोलन बृहत स्तर पर उपभोक्ताओं के हितों के खिलाफ और अनुचित व्यवसाय शैली को सुधारने के लिए व्यावसायिक कंपनियों और सरकार दोनों पर दबाव डालने में सफल हुआ। यानी कि सरकार को भी झुकना पड़ा और जो व्यावसायिक कंपनियां थी उन्हें भी झुकना पड़ा इस आंदोलन के कारण। तो वर्ष उन्नीस सौ छियासी में भारत सरकार द्वारा एक बड़ा कदम उठाया गया और ये कदम क्या था देखिए, यह उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी कानून का बनना था। यानी कि अब आ गया था हमारे पास में सी ओ पी आर ए यानी कोपरा, और कोपरा को क्या कहते हैं, उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, जो किस नाम से प्रसिद्ध हुआ, कोपरा के नाम से हुआ। कोबरा की तरह ही है ये कोपरा, ठीक है, पर ये सबको नहीं डसता, ये केवल जो अनुचित व्यावसायिक जो गतिविधियां करते हैं ये केवल उन्हीं को डसता है। तो चलो बच्चों, ये तो था हमारा उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। क्या बनाया गया, कैसे बनाया गया, हम विस्तार से समझ लेंगे। तो देखिए, उपभोक्ता इंटरनेशनल की अगर हम बात करेंगे तो उन्नीस सौ पिचासी में संयुक्त राष्ट्र ने उपभोक्ता सुरक्षा के लिए संयुक्त राष्ट्र के दिशा निर्देशों को अपनाया। भाई संयुक्त राष्ट्र संघ ने क्या किया था कि उन्नीस सौ पिचासी में जो संयुक्त राष्ट्र के दिशा निर्देश थे, नियम कायदे कानून थे, उन्हें अपनाया था। ये उपभोक्ताओं की सुरक्षा के लिए उपयुक्त तरीके अपनाने हेतु राष्ट्रों के लिए और ऐसा करने के लिए अपनी सरकारों को मजबूर करने के हेतु उपभोक्ता की वकालत करने वाले समूह के लिए एक हथियार था। कहने का मतलब इस जो अधिनियम, ये जो उपभोक्ता कानून था इंटरनेशनल, उसमें ऐसे ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस थे जो ये क्लियर करते थे, ये एक वकालत का कार्य करते थे कि भाई जो उपभोक्ता है उसे कौन कौन से अधिकार मिलने चाहिए। और बात है उन्नीस सौ पिचासी की, इससे जस्ट अगले वर्ष यानी उन्नीस सौ छियासी में कोपरा आ गया था भाई, ठीक है। चलो इसमें आगे देखिए, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यह उपभोक्ता आंदोलन का आधार बना। आज उपभोक्ता इंटरनेशनल सौ से भी अधिक देशों के दो सौ संस्थानों का एक संरक्षक संस्थान बन गया है। यानी जहां भी अगर उपभोक्ता की संरक्षण की बातें आती हैं तो वो सारे संस्थान किससे रिलेट करते हैं, उपभोक्ता इंटरनेशनल से। ये एक बड़ा यूनिट है जो आज हंड्रेड ऑफ कंट्रीज में फैला हुआ है और टू हंड्रेड से भी मोर देन इसके जो छोटे छोटे संस्थान हैं वो इससे रिलेट करते हैं, इससे जुड़े हुए हैं। तो बच्चों ये था उपभोक्ता इंटरनेशनल। अब देखिए हमने अभी मोटा मोटा यानी कि हम कहें बेसिक नॉलेज लिया है कि भाई उन्नीस सौ छियासी अधिनियम क्या है, इसको हम विस्तार से समझ लेंगे।
उपभोक्ता इंटरनेशनल को लेकर के हमने ये समझने का प्रयास किया कि विश्व स्तर पर भी जो उपभोक्ता है उनके संरक्षण को लेकर के क्या प्रयास किए गए थे। तो उन्नीस सौ पिचासी के जो नियम कायदे कानून है, संयुक्त राष्ट्र संघ के दिशा निर्देश, उनके बारे में हमने यहाँ डिस्कस कर लिया। और निकल करके आता है हमारे सामने उपभोक्ता इंटरनेशनल, जो हंड्रेड ऑफ कंट्रीज में फैला हुआ है और टू हंड्रेड से मोर देन इसकी लोकल संस्थाओं से इसका रिलेशंस हैं, यानी ये जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने इनकी बातें कर ली। तो चलिए कुछ विचार करते हैं। उपभोक्ता दलों द्वारा कौन कौन से उपाय अपनाए जा सकते हैं, यानी उपभोक्ता समूह हैं वो कौन कौन से उपायों को अपना सकते हैं। तो देखो बच्चों, उपभोक्ता समूह द्वारा उपभोक्ताओं को जागरूक करने के लिए कई कदम उठाए जा सकते हैं। भाई उपभोक्ता जब तक जागरूक नहीं होगा, मुझे ये पता नहीं कि मेरे मौलिक अधिकार क्या क्या हैं, तब तक मैं उन अधिकारों की रक्षा नहीं कर सकता, उनका उपभोग नहीं कर सकता। भाई हमें ये ही पता नहीं घर में बना क्या है, तब तक हमें क्या पता होगा कि हमें क्या खाना है। समझ रहे हो ना बात को। जब तक हमें हमारे अधिकारों का पता नहीं, हम जागरूक नहीं है उनके लिए, तब तक हम उनका उपभोग नहीं कर सकते। तो जो उपभोक्ता समूह है वो क्या करते हैं, उपभोक्ताओं को जागरूक रखने के लिए कई सारे कदम उठा सकते हैं। जैसे उपभोक्ताओं को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक किया जाना, उपभोक्ताओं को उपभोक्ता कानून के बारे में जागरूक किया जाना। इसके साथ साथ देखिए उपभोक्ताओं को शिकायत प्रक्रिया, भाई आपको अगर आपके साथ चीटिंग हो जाती है तो आप कहाँ कंप्लेन करेंगे, क्या प्रोसीजर होगा, वो सब समझाना। उपभोक्ताओं आंदोलन के बारे में जागरूक किया जाना चाहिए। ये सब कार्य उपभोक्ता समूह कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए उपभोक्ता को जागरूक करने के लिए उपभोक्ता समूह द्वारा समय समय पर उपभोक्ता जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जाने चाहिए, जिससे कि उन्हें ये पता चले कि मेरे राइट्स क्या क्या हैं और मेरे साथ कहाँ कहाँ चीटिंग हो रही है। बच्चों देखिए आपने कई बार देखे होंगे नुक्कड़ नाटक होते हैं कि आ, दाल में कुछ काला है, ऐसा करके कई सारे नुक्कड़ जो नुक्कड़ नाटक हैं वो आपने देखे होंगे। इनमें क्या किया जाता है कि नाटक के माध्यम से जो राइट्स हैं, हमारे अधिकार हैं उपभोक्ता के रूप में, उन सबको एक्सप्लेन किया जाता है और ये समझाने का प्रयास किया जाता है कि आपके ये सारे राइट्स हैं, आप इनका उपभोग कीजिए, यानी कि आपको चीटिंग से कैसे बचना है। और फिर भी अगर आपके साथ में चीटिंग हो गई है, आपके साथ में ये मतलब जो कहते हैं कि आपका शोषण हो गया है, तो आपको कहाँ शिकायत करनी है, उसकी क्या प्रक्रिया होगी, किस मंच पे आप अपनी शिकायत को प्रेजेंट कर सकते हैं, उसका रिजल्ट कब तक मिलता है, ये सब बातें आपको कौन जागरूक करता है, जो उपभोक्ता समूह है वो आपको जागरूक कर सकते हैं। तो यहाँ हमने देखा कि उपभोक्ता दलों या समूह द्वारा क्या क्या जागरूकता कार्यक्रम या कौन कौन से ऐसे कार्य हैं जो उपभोक्ता के लिए किए जा सकते हैं। ठीक है, चलो अगले प्रश्न पे चलते हैं। नियम एवं कानून होने के बावजूद उनका अनुपालन नहीं होता है, क्यों नहीं होता है भाई? देखो चाहे हम बैंकों की बात करें, बैंकिंग सेक्टर से जोड़ लेते हैं इसको, बैंकों की बात करते हैं तो बैंकों के पास में क्या ऑप्शन होता है भाई, पंद्रह परसेंट जो लिक्विड है यानी कि मनी है, आपका निक्षेप का जो मनी है, मांग जमा का जो मनी है, उसको आपको होल्ड करना ही होगा। इतना लिक्विड तो आपके बैंक में होल्ड होना चाहिए पंद्रह परसेंट। तो ये तो आर बी आई की गाइडलाइन है।
अब अगर बैंक इससे कम में कम फ्लो रखता है, पंद्रह परसेंट से भी कम होल्डिंग पे रखता है, तो ये क्या हुआ, ये कानून होने के बावजूद भी उसका अनुपालन नहीं हो रहा। तो इसी प्रकार हम ये देखते हैं कि उपभोक्ता के संरक्षण के लिए भी कई सारे नियम कायदे कानून बनाए गए हैं, फिर भी उनका अनुपालन नहीं होता है। मेन कारण अगर बात करें हम तो पहला पहला होता है कि उपभोक्ता जागरूक नहीं है। भाई मैं आपके साथ चीटिंग कर रहा हूँ तो मैं आपको ये थोड़ी बताऊंगा कि भाई मैं चीटिंग कर रहा हूँ, ये चीटिंग करी, आप मेरी कंप्लेन वहाँ कर सकते हो, मुझे ये सज़ा हो सकती है, मेरे ऊपर ये कार्रवाई की जा सकती है, ऐसा मैं नहीं बताऊंगा ना। ये कब पता चलेगा? जब आप खुद से जागरूक होंगे तो ना तो आपका शोषण होगा, और अगर शोषण हो भी जाता है तो आप उसके खिलाफ शिकायत कर सकते हैं और अपने अधिकारों को प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे बड़ी जो कमी है, यानी नियम कायदे कानून होने के बावजूद भी उनका अनुपालन नहीं होता, उसका सबसे मेजर फैक्टर ये है कि जो उपभोक्ता है वो जागरूक नहीं है, उन्हें यही पता नहीं कि मेरे राइट्स क्या क्या हैं। ठीक है, दूसरी चीज़ ये है कि जो ऑब्जर्वेशन संस्थानें हैं, जो भी इनको देखरेख करने वाली, नियम कायदे कानून का पालन हो रहा है या नहीं हो रहा, उसका ऑब्जर्वेशन करने वाले जो संस्थानें हैं वो क्या करती हैं, वो अपना कार्य ठीक से नहीं कर पा रही, वो तंत्र अपना कार्य नहीं कर पाता है, जिसके कारण भी इन कायदे कानूनों का अनुपालन नहीं हो पाता है। तो देखिए हम कैसे राइट कर सकते हैं इसको। नियमों और विनियमों का अक्सर पालन नहीं किया जाता क्योंकि अधिकतम संख्या उपभोक्ताओं को अपने अधिकारों की जानकारी नहीं है। पहली बात क्लियर, ठीक है। मामले के ज्ञान के बावजूद वे शिकायत नहीं करते हैं क्योंकि वे कानूनी औपचारिकताओं में शामिल नहीं होना चाहते। सबको ये डर लगता है मैं कोर्ट में जाऊंगा, मैं कंज्यूमर फॉर्म में जाऊंगा, पता नहीं क्या होगा, वहां जज नहीं बैठा, कोई भूचाल बैठा हुआ है, मैं फंस जाऊंगा। अरे भाई आपने कोई गलती नहीं की, चीटिंग आपके साथ हुई है तो आप कैसे फंसेंगे, ये सब चीज़ें होती हैं। तो वो क्या करते हैं, इन औपचारिकताओं में शामिल होना ही नहीं चाहते। वो देखते हैं छोड़ो यार बीस रुपए की बात है, छोड़ो यार दो हज़ार रुपए की बात है, छोड़ो कौन जाएगा, कौन लफड़े करेगा, कौन इतना काम छोड़ के जाएगा। तो जो औपचारिकताएं हैं कानूनी, उनमें वो शामिल ही नहीं होना चाहते। इनके अलावा अगर हम बात करते हैं तंत्र की, तो देखिए भ्रष्टाचार और अधिकारियों के असहयोग के कारण भी जो नियम कायदे हैं उनका पालन नहीं हो रहा। कहीं ना कहीं बात करें तो देखो जागरूकता की कमी, ठीक है, पॉइंट्स में अगर हम लिखना चाहें जागरूकता की कमी है, ठीक है, और जिम्मेदारी, जो जिम्मेदार तंत्र है वो नाकारा हो गया है, हम लिख सकते हैं जिनकी जिम्मेदारी है वो क्या हो रहे हैं, वो अपना कार्य ठीक से नहीं कर पा रहे। तो ये दो मेजर फैक्टर हैं जिसके कारण हम कह सकते हैं कि नियम कायदे कानून होने के बावजूद भी उपभोक्ताओं का शोषण हो रहा है। उसके मेजर फैक्टर हैं जागरूकता में कमी और जो जिम्मेदार व्यक्ति हैं उनके द्वारा अपनी जिम्मेदारी का उचित निर्वहन नहीं किया जा रहा, जिसके कारण शोषण की प्रक्रिया आज भी जारी है। तो बच्चों यहाँ पे हमने ये देखा कि उपभोक्ता आंदोलन क्या है। हम ये तो समझ पा रहे हैं कि उपभोक्ता आंदोलन क्यों किया गया, भाई उपभोक्ताओं के असंतोष के कारण ये पैदा हुआ और इसका जो रिजल्ट निकल के आया वो था हमारा उपभोक्ता जो सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। अब ये उन्नीस सौ छियासी अधिनियम क्या है, ये कैसे वर्क करता है, शिकायत कहाँ कर सकते हैं, किन किन लेवल्स पे ये वर्क करता है, जिला लेवल पे क्या कार्य किए जाएंगे, राज्य स्तर पर क्या होंगे, इन सब के बारे में हम हमारी आगामी कक्षा में विस्तार से समझ बनाएंगे। आशा करता हूँ जो आज का बेसिक नॉलेज था उपभोक्ता अधिकारों को लेकर के वो आपको क्लियरली समझ में आया होगा। तो बच्चों देखते रहिए, सीखते रहिए। मिलता हूँ आपसे अगली कक्षा में, तब तक के लिए धन्यवाद बच्चों।